नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Rana Pratap Roy, आपका दोस्त। दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल पर, जिसका नाम है health and beauty tips by Rana Pratap Roy, यानी कि मैं। दोस्तों आज के वीडियो का टॉपिक है Mikacin Injection. Mikacin Injection क्या है, इसका इस्तेमाल कब करना चाहिए, कितनी मात्रा में करना चाहिए, कितने दिन तक इसका इस्तेमाल करना होता है, इसके साइड इफेक्ट क्या है, एमआरपी क्या है और मार्केट में इसके सब्सटीट्यूट और क्या-क्या मिलते हैं, तो इसके बारे में पूरी जानकारी आज मैं इस वीडियो में देने वाला हूं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, इसलिए वीडियो के अंत तक बने रहिए। और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। दोस्तों जो Mikacin Injection है इसके अंदर पाया जाता है एमिकासिन सल्फेट। एमिकासिन सल्फेट ये एमिनोग्लाइकोसाइड ग्रुप का एक एंटीबैक्टीरियल मेडिसिन है और इसका इस्तेमाल करने से जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो सही हो जाते हैं। ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये प्रोटीन के बने होते हैं और ये प्रोटीन इनको कहाँ से मिलता है, आपके बॉडी से। जब ये अपना वंश विस्तार करते हैं तो उस समय आपके बॉडी से जो है प्रोटीन का क्षय होता है, तो उस समय आपके अंदर कमजोरी आती है, आपका स्वास्थ्य खराब होता है, आप बीमार पड़ने लगते हो। तो ये जो इंजेक्शन है इसका इस्तेमाल करने से बैक्टीरिया जो है ग्रोथ नहीं कर पाता है, वो अपना वंश विस्तार नहीं कर पाता है और जिसकी वजह से जो इन्फेक्शन है वो सही हो जाता है। ये जो बैक्टीरिया है उसके सेल वॉल को गला देता है, नष्ट कर देता है और उसका जो डीएनए है उसकी संरचना को भी बिगाड़ देता है। जब आप विभिन्न प्रकार के एंटीबायोटिक का इस्तेमाल कर चुके हो उसके बावजूद भी आपकी बीमारी सही नहीं हुई है, जो बैक्टीरिया है उसमें रेजिस्टेंस पैदा हो गया है, तो उस समय इस इंजेक्शन का इस्तेमाल आपको करना चाहिए। डॉक्टर की सलाह से इसका इस्तेमाल कभी भी आपको खुद से नहीं करना चाहिए। इसका इस्तेमाल कब करना चाहिए? इसका इस्तेमाल बोन इन्फेक्शन में, जॉइंट इन्फेक्शन में, यूटीआई इन्फेक्शन में, ब्लड के इन्फेक्शन में, ब्रेन के इन्फेक्शन में, अन्य सॉफ्ट टिश्यू के जो इन्फेक्शन है उसमें किया जाता है। इसका इस्तेमाल पेट के इन्फेक्शन में, निमोनिया में, मेनिंजाइटिस में, सेप्सिस में, मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस ट्यूबरकुलोसिस में, septicaemia, pelvic infection, skin infection तथा ऑपरेशन के बाद के जो इन्फेक्शन होते हैं उसमें किया जाता है। इसका इस्तेमाल आमतौर पर पेट के इन्फेक्शन, यूटीआई इन्फेक्शन और जो लंग्स है उसका इन्फेक्शन में ज़्यादातर करते हैं। जब आपको बुखार आदि होता है, खांसी, निमोनिया होती है, तो उस समय इसका इस्तेमाल करते हो आप और इसका इस्तेमाल करने से बहुत ज़्यादा रिजल्ट मिलता है। ये एक प्रकार का बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक तो है, लेकिन इसका इस्तेमाल बिना डॉक्टर की सलाह से आपको नहीं करना चाहिए। ये जो इंजेक्शन है इसको आप आईएम और आईबी दोनों ही तरीके से लगा सकते हो और इसका इस्तेमाल करने से बहुत जल्दी आराम भी मिलता है, लेकिन इसके कुछ साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। इसका इस्तेमाल करने से आपको ओटोटॉक्सिसिटी की समस्या से गुजरना पड़ सकता है। ओटोटॉक्सिसिटी में आपका जो सुनने की क्षमता है वो प्रभावित होता है, आपको कुछ समय के लिए बहरेपन की जो समस्या है उससे जूझना पड़ सकता है। साथ साथ आपको नेफ्रोटॉक्सिसिटी की समस्या हो सकती है, आपको किडनी से संबंधित जो भी दिक्कत है, यूटीआई से संबंधित जो भी दिक्कत है उसका सामना करना पड़ सकता है। और साथ साथ आपको न्यूरोवैस्कुलर ब्लॉकेज का भी सामना करना पड़ सकता है। साथ साथ आपको उल्टी, उबकाई, दस्त, पेचिस आदि की भी समस्या हो सकती है। साथ साथ आपको उल्टी, उबकाई, दस्त, पेट दर्द, सिर दर्द, सांस फूलना, बॉडी पर सूजन आना आदि की समस्या भी हो सकती है। इस इंजेक्शन को ब्रेस्ट फीडिंग मदर और जो प्रेग्नेंट लेडीज़ है उनको नहीं लगाना चाहिए, या फिर बहुत ही ज़रूरी हो तभी विशेषज्ञ डॉक्टर द्वारा इसको लगाना चाहिए, क्योंकि इसका इस्तेमाल करने से जो गर्भस्थ शिशु है उस पर भी जो है इसका प्रभाव होगा और जिसकी वजह से जो बच्चा है वो आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से बहरेपन की भी शिकायत उसको हो सकती है। साथ साथ जो किडनी के पेशेंट है जिनको किडनी फेलर की समस्या है तो वो भी इसका इस्तेमाल नहीं करें, उनको भी इससे दिक्कत हो सकती है। और अगर स्ट्रेंथ की बात करें तो इसका 100 M G, two fifty M G, five hundred M G और साढ़े सात सौ एम जी में ये उपलब्ध है। और अगर प्राइस की बात करें तो इसका जो 100 एम जी का इंजेक्शन है टू एम एल का, वो आपको थर्टी सिक्स रुपीज़ का मिलता है। आ, जो ढाई सौ एम जी का जो इंजेक्शन है वो आपको फिफ्टी सिक्स रुपये का मिल जाता है और जो पाँच सौ एम जी का इंजेक्शन है वो आपको एक सौ तेरह रुपये का मिल जाता है। और इसका जो साढ़े सात सौ एम जी का जो इंजेक्शन होता है वो आपको एक सौ पैंसठ रुपये का मिल जाता है। यानी कि इसका एम आर पी ये है, किसी भी मेडिकल स्टोर से या ऑनलाइन आप इसको आप कम पर भी खरीद सकते हो। इसके अगर सब्सटीट्यूट की बात करें तो इसका एमिसिन जो कि जायडस कंपनी का है, ओमनिकासिन जो कि सिप्ला कंपनी का है, मैकमिका जो कि मैकलियोड्स कंपनी का है और मिका स्टार मैनकाइंड का और ला मिका जो जुवेंटस कंपनी का है, ये सब इसका सब्सटीट्यूट है। ये मार्केट में आपको आसानी से अवेलेबल होगा। वैसे आमतौर पर जो Mikacin है किसी भी मेडिकल स्टोर से आपको मिल जाएगा, नहीं मिलता है तो आप इसके सब्सटीट्यूट जो भी है इसको आप ले सकते हो। और अगर इसकी डोज की बात करें तो इसका जो स्टैंडर्ड डोज होता है वो होता है 15 M G पर के जी बॉडी वेट। ये जो डोज है ये वयस्कों के लिए होता है, बच्चों के लिए नहीं होता। बच्चों के लिए कंडीशन के हिसाब से, बच्चे का उम्र और वजन के हिसाब से इसका डोज निर्धारित होता है। बच्चों में इसका थोड़ा सा कम ही डोज रहेगा। आमतौर पर जो वयस्क व्यक्ति होते हैं जिनका वजन 50 से 60 किलो तक के वयस्क होते हैं उनको इसका एक से दो इंजेक्शन एक दिन में लगा सकते हैं, या फिर आप 15 M G पर के जी बॉडी वेट के हिसाब से आप डिवाइड करके आपको प्रत्येक आठ घंटा या बारह घंटे के अंतराल से आप जो है लगा सकते हो, या चौबीस घंटे में आपका जो है जो पचास साठ किलो का जो व्यक्ति होता है या उससे थोड़ा सा ऊपर के जो व्यक्ति होते हैं उनको नौ सौ से एक हज़ार एम जी जो है आपको एक दिन में लगाया जाता है। तो Amikacin Injection के बारे में संक्षेप में जो भी मैंने जानकारी दी है आपको अच्छी लगी होगी। जानकारी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना दोस्तों में, और अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल आइकन को प्रेस कर लेना और प्लीज़ ऑल पे प्रेस करना ताकि इस प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। तो दोस्तों इसी कामना के साथ कि आप सभी स्वस्थ रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद, जय भारत।